उत्तर प्रदेश की राजनीति में अक्सर विवादित बयान देखे जाते हैं। वहीं जाति धर्म का मुद्दा काफी जोर शोर से उठता रहता है। ऐसे में अमेठी में चुनाव प्रचार करने गए भाजपा विधायक Mayankeshwar Singh का एक विवादित बयान सुर्खियों में है। बता दें कि अमेठी में भाजपा विधायक ने एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि अगर हिंदू जाग गया तो दाढ़ी नोच कर चुटिया बना देगा।
हिंदुस्तान का हिंदू अगर एक बार जाग गया ना तो ये दाढ़ी यहाँ से नोच के यहाँ पीछे चुटिया बना देगा।
Mayankeshwar Singh अमेठी की तिलोई विधानसभा सीट से विधायक है। इस बार भी पार्टी ने उन्हें टिकट दिया है। उनका यह वीडियो सोशल मीडिया पर काफी viral हो रहा है। इसके आगे विधायक सिंह ने कहा है कि अगर हिंदुस्तान में रहना है तो राधे राधे कहना होगा, वरना जिस तरह बंटवारे के समय जैसे सब पाकिस्तान चले गए थे वैसे आप भी चले जाइए। बता दें कि तिलोई में भाजपा प्रत्याशी Mayankeshwar Singh के खिलाफ सपा ने नईम को टिकट दिया है। Mayankeshwar Singh ने आगे कहा कि अगर आप सबको मथुरा, काशी और अयोध्या में मंदिर बनवाना है तो भाजपा को जिताना होगा, लेकिन अगर प्रदेश में कांग्रेस, बसपा या सपा की सरकार बनी तो सरकार बदलते ही एक आदेश पारित होगा और मंदिर का काम बंद। अब इसको मान लो कि जो 500 सालों का हमारे पुरखों का सपना था, अगर कहीं सरकार बदल गई तो यह सपना पूरा नहीं हो पाएगा। यूपी का अमेठी जिला कभी कांग्रेस का गढ़ माना जाता था, अब यहाँ बीजेपी का प्रभुत्व है। केंद्रीय मंत्री smriti irani अमेठी से सांसद हैं तो यहाँ की तिलोई विधानसभा सीट पर बीजेपी का कब्जा है। मौजूदा विधायक मयंकेश्वर शरण सिंह को पिछले विधानसभा चुनाव में यहाँ के छियानवे हजार से भी ज्यादा वोट मिले थे। तब उन्होंने बीएसपी के मोहम्मद सऊद को चवालीस हजार वोटों के मार्जिन से हराया था। साथ ही आपको बता दें कि पांचवें चरण के लिए 27 फरवरी को अमेठी में भी वोट डाले जाएंगे। Bureau report, expose India.
Hi guys, this is Alia Bhatt.
Hi, this is Vidya Balan.
Hi, I am I am Mary Kom.
Hi guys, this is Neetu Chandra.
Hi, this is Sana Khan.
Hi, this is Suraj Pancholi.
Hi, this is Aftab Shivdasani.
Uh, नमस्कार, मैं हूं अमन यतन वर्मा।
Hello, I am Ritu Singh.
नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। This is Vivek Oberoi.
Uh, नमस्कार, मैं Manoj Tiwari.
Hi, this is Sanchita Banerjee.
Expose India, keep watching.
Expose India.
Expose India.
Expose India, keep watching.
Expose India.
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 Expose India.